Hello friends, welcome to JaniTalks। तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Geography, Science और इकोनॉमिक्स के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आपके आने वाले कॉम्पिटेटिव एग्जाम HPSSC clerk और hp police और Forest gaurd के लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे। और ये जो वीडियो है ये क्लर्क के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है। तो दोस्तों ये जो सीरीज़ हमने शुरू करी है इसकी ये बारहवीं क्लास है। अगर इससे पहले की क्लासेस आपने नहीं देखी हैं तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। HPSSC clerk के नाम से होगी, Forest gaurd की भी है और पुलिस की भी है, आप उन्हें भी देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है, open market operation of RBI refer to buying and selling of. RBI के खुला बाजार प्रचालन किसकी खरीद और बिक्री संदर्भित करते हैं? तो दोस्तों जो open market operation of RBI है ये बाइंग एंड सेलिंग ऑफ ये है गवर्नमेंट बॉन्ड्स, तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, who pronounced the market law, बाजार नियम किसने प्रतिपादित किया? तो दोस्तों जो बाजार नियम थे वो जेबी से ने प्रतिपादित किए थे, तो इसका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों एडम स्मिथ है, इन्हें फादर ऑफ इकोनॉमिक्स भी कहा जाता है। इनकी 1776 ईस्वी में एक बुक प्रकाशित हुई थी, आपने उसका नाम मुझे बताना है। अगला जो प्रश्न है, the Tropic of Cancer does not pass through, कर्क रेखा यहाँ से गु-, नहीं गुजरती है। तो दोस्तों जो कर्क रेखा है वो भारत से भी गुजरती है, मिस्र से भी, मैक्सिको से भी, लेकिन दोस्तों ईरान से नहीं गुजरती है, तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों जो कर्क रेखा है वो टोटल 17 देशों से होकर गुजरती है और भारत के 8 राज्यों से होकर गुजरती है। तो ये हैं गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, अ, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। तो इन राज्यों से होकर यह गुजरती है। अगला प्रश्न है, the most abundant metal in the earth crust is, पृथ्वी की ऊपरी सतह में प्रचुर मात्रा में कौन सा एलिमेंट, अ, पाया जाता, यानी कि कौन सी धातु पाई जाती है। एलिमेंट की बात नहीं हो रही यहाँ पे, कौन सी धातु पाई जाती है। दोस्तों अगर बात करें एलिमेंट की, वो तो ऑक्सीजन पाया जाता है 46%, लेकिन यहाँ पे धातु पूछी है, मेटल पूछी है, तो वो है एल्यूमिनियम, तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। एल्यूमिनियम जो है वो 8% पाया जाता है जो क्रस्ट होती है उसके ऊपर। जो एलिमेंट की बात करें तो सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन और उसके बाद सिलिकॉन और उसके बाद एल्यूमिनियम पाया जाता है। अगला प्रश्न है, the world's most active volcano is, तो विश्व का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी है। तो दोस्तों इन ऑप्शन में से जो कोटोपैक्सी है वो सही हो जाएगा। इसका ऑप्शन ए जो है ये एक सक्रिय ज्वालामुखी है और ये है इक्वाडोर में है, दक्षिण अमेरिका कॉन्टिनेंट में। और फ्यूजियामा जो है दोस्तों ये जापान में है, लेकिन यह एक प्रसुप्त ज्वालामुखी है, और विसुवियस जो है ये भी एक प्रसुप्त ज्वालामुखी है और ये भूमध्य सागर में है। अगला जो प्रश्न है, the great Victorian desert is located at. तो दोस्तों जो ग्रेट विक्टोरियन मरुस्थल है वो है ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में, तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, ऑस्ट्रेलिया। और दोस्तों भारत का जो सबसे बड़ा मरुस्थल है वो है थार, जो कि राजस्थान राज्य में है। अगला प्रश्न है, V shaped valley is formed by. V आकार की घाटी यानी कि बी आकार की जो खाई है वो बनती है। तो दोस्तों ये बनती है नदियों के द्वारा, नदियों के अपरदन से, तो इसका ऑप्शन जो डी है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों आपको बता दूं जो हिमनद है इससे भी एक आकृति फॉर्म होती है, आपने फियर्ट तट का नाम सुना होगा, इससे भी प्रश्न पूछा जाता है। अगला प्रश्न है, Diego Garcia is in. Diego Garcia है दोस्तों, डियागो गार्सिया जो है ये एक समुद्री खाई है, तो ये है जो है यह है हिंद महासागर में, तो इसका ऑप्शन जो सी है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों हिंद महासागर में एक और है सुंडा ट्रेंच, आपने उसका नाम सुना होगा। अगला जो प्रश्न है, the world's highest waterfall is in. तो वर्ल्ड का आपको बताना है सबसे ऊंचा जलप्रपात कहाँ है। दोस्तों ये है वेनेजुएला में, तो इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। और दोस्तों ये जो है इसकी जो हाइट है वो नौ सौ उनासी मीटर है और ये जो है ये कैरोनी नदी पर है, तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, वेनेजुएला हाईएस्ट वाटरफॉल। अगला जो प्रश्न है, most of the weather phenomena take place in. अधिकांश मौसमी घटनाएं होती हैं। दोस्तों जो अधिकांश मौसमी घटनाएं होती हैं वो होती हैं ट्रोपोस्फेयर में, ऑप्शन डी सही हो जाएगा, जो क्षोभ मंडल है उसमें होती हैं अधिकांश मौसमी घटनाएं। और दोस्तों जो मीजोस्फेयर है ये सबसे ठंडी लेयर है वायुमंडल की। अगला जो प्रश्न है, on the clear winter night earth is cooled by. सर्दी की साफ रात्रि को पृथ्वी किस घटना के कारण ठंडी होती है? तो दोस्तों ये ठंडी होती है रेडिएशन के द्वारा यानी कि विकिरण के द्वारा, ऑप्शन बी जो है वो सही रहेगा इसका। अगला जो प्रश्न है, the trade winds are strongest during. व्यापारी हवा सबसे शक्तिशाली होती है। तो दोस्तों जो व्यापारी हवा होती है वो सबसे ज़्यादा जो शक्तिशाली होती है वो विंटर के समय होती है यानी कि सर्दियों के समय, तो इसका ऑप्शन जो ए है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों सर्दियों में भारत के तमिलनाडु राज्य में इन पवनों के द्वारा वर्षा होती है। अगला प्रश्न है, siderite is an ore of. Siderite किसका अयस्क है? तो दोस्तों साइडराइट जो है वो लोहे का अयस्क है, ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा इसका। अन्य अयस्क जो है आपने हेमाटाइट का नाम सुना होगा। अगला जो प्रश्न है, the highest grade and best quality coal is. तो दोस्तों हाईएस्ट ग्रेड क्वालिटी का कोयल है वो है एंथ्रासाइट, ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों जो पीट है सबसे लोएस्ट क्वालिटी का कोयला है। अगला जो प्रश्न है, India is the world largest producer of. Bharat विश्व का किस चीज़ का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो दोस्तों भारत जो है वो ज्वार यानी कि माइलेट का सबसे बड़ा उत्पादक है, ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा। दोस्तों गेहूं और जो कपास वगैरह है इसका जो सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है वो है चाइना।
अगला प्रश्न है, Nathula pass is in, Nathula दर्रा है। तो दोस्तों जो नाथुला दर्रा है वो है सिक्किम राज्य में। ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। बात करें अरुणाचल प्रदेश की तो इसमें बोमडिला दर्रा है और जम्मू और कश्मीर में बनिहाल दर्रा है। अगला जो प्रश्न है, project tiger was launched in, project tiger कब शुरू हुआ था? तो दोस्तों प्रोजेक्ट टाइगर जो था वो 1973 में शुरू हुआ था। ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, the first nuclear power plant was installed in, सबसे पहला नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र कहाँ स्थापित हुआ था? तो दोस्तों सबसे पहला नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र जो था वो महाराष्ट्र में स्थापित हुआ था। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, तारापुर महाराष्ट्र। अगला जो प्रश्न है, Decibel is the unit of, decibel किसकी इकाई है? दोस्तों डेसिबल जो है वो इंटेंसिटी ऑफ साउंड यानी कि ध्वनि की तीव्रता की इकाई है। ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। वैसे तो दोस्तों जो ध्वनि का जो मात्रक है वो होता है बेल, लेकिन जो डेसिबल है ये उसका दसवां भाग है। अगला जो प्रश्न है, the best conductor of heat among the following is, निम्न में से उसका का उष्मा का सबसे अच्छा चालक है। तो दोस्तों इनमें से जो पारा है वो उष्मा का सबसे अच्छा चालक है। ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, पारा यानी कि मरकरी। अगला प्रश्न है, which is sensation which depends upon, सूर्य सुर एक संवेदना है जो आधारित है। तो दोस्तों which is sensation which depends upon frequency, तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करता है। अगला जो प्रश्न है, the image formed on the retina of a human eyes is, मानव के नेत्रपटल पर प्रतिबिंब बनता है। तो दोस्तों ये बनता है वास्तविक और उल्टा, तो ऑप्शन जो डी है वो सही हो जाएगा, real and inverted, option D जो है वो सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, Filament of electric bulb is made of, electric bulb का फिलामेंट बना होता है। दोस्तों इलेक्ट्रिक बल्ब का जो फिलामेंट होता है वो टंगस्टन का बना होता है। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। और दोस्तों जो नाइक्रोम है इससे हीटर वगैरह के तार बनाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, a mixture of carbon monoxide and hydrogen is called, carbon monoxide and hydrogen के मिश्रण को कहते हैं। तो दोस्तों ये कहा जाता है वाटर गैस, तो इसका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, ऑर्डिनरी ग्लास इज, तो सामान्य कांच है। दोस्तों सामान्य कांच जो है वो सोडियम सिलिकेट का मिश्रण है। वैसे कैल्शियम सिलिकेट भी होता है, लेकिन इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा, sodium silicate. Next question, souring of milk is due to, दोस्तों दूध, सॉरी सोर्सिंग नहीं होगा यहाँ पे, सोरिंग होगा। दूध किस वजह से खट्टा हो जाता है? दोस्तों जो दूध है वो वायरस की वजह से खट्टा, सॉरी बैक्टीरिया की वजह से खट्टा हो जाता है, तो इसका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। दोस्तों जब दही जमता है तो वो लैक्टोबैसिलस जीवाणु के कारण जमता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thanks for watching, God bless you all.